Hello, welcome back to my channel preetidiaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत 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 स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग भी बहुत ही अच्छे होंगे। तो अभी मैं जा रही थी बनाने के लिए छोले और भटूरे, तो मैंने सोचा क्यों नहीं मैं आप लोग को भी दिखाऊं कि मैं कैसे बनाती हूँ। तो चलिए इसे फटाफट बनाते हैं।
सबसे पहले हम सूखे मसाले निकाल कर रख लेंगे। छोले में सूखे मसाले बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसके बिना तो कोई टेस्ट ही नहीं आएगा। तो इसलिए मैंने निकाल लिया है। रात को ही मैंने छोले को भीगने के लिए रख दिया था, तो रात को रख दिया था, तो अभी मॉर्निंग में वो अच्छी तरह से फूल गए हैं। अब मैं इसे उबालने के लिए चढ़ाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने खड़े मसाले डाले हैं, इलायची, लौंग और दालचीनी और दो चम्मच चाय पत्ती हम डाल देंगे। आपके पास अगर सूखा आंवला हो तो आप वो डाल दीजिए, कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो इसके लिए मसाले हमें चाहिए प्याज, थोड़े से सूखे मसाले, जीरा, दालचीनी, लौंग, इलायची, काली मिर्च और धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। हरी मिर्च चाहिए दो, आप जितना खाते हो, अदरक, लहसुन, धनिया पत्ता और टमाटर। तो बस हमें इतने ही मसाले चाहिए। अब इन मसालों को हम अच्छी तरह से काट कर पीसेंगे। तो सबसे पहले यहाँ हम प्याज को पीस रहे हैं। प्याज पीस चुका है, अब इसमें टमाटर को डालकर पीसेंगे। टमाटर भी पीस गया है। तो अब हम लोग चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में मैंने सरसों तेल डाला है, सूखे मसाले, लौंग, इलायची, काली मिर्च, ये अदरक लहसुन पेस्ट है। तेज़पत्ता मैंने नहीं डाला था, आप चाहे तो डाल दें। ये अच्छी तरह से भुन गई तो मैंने इसमें डाला है मिर्च का, मिर्च सॉरी प्याज का पेस्ट। प्याज के पेस्ट को अच्छे से हम भून लेंगे। जब ये मसाला छोड़ने लगेंगे तो फिर इसमें हम डालेंगे टमाटर का पेस्ट। टमाटर का पेस्ट इसमें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और जब ये मसाले तेल छोड़ने लगेंगे तो इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद बस एक मिनट भूनना है और उसके बाद हम लोग इसमें छोले डालकर अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर देंगे अच्छे से, ताकि ये मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद 10 मिनट तक हम इसे पकाएंगे, क्योंकि ये उबला हुआ है तो ये बहुत जल्दी पक जाएगा। और धनिया पत्ता डालकर इसे हम उतार लेंगे। तो देखिए कितना ही अच्छा बनकर तैयार हो गया है और सच खाने में भी बहुत टेस्टी था। तो अब हम लोग चलते हैं भटूरे के तरफ। तो भटूरा के लिए मैंने एक बाउल मैदा लिया है।
मैदे में अब मैं डालूँगी नमक, बेकिंग पाउडर और ये थोड़ा सा सूजी मैंने पानी में भिगो दिया था पाँच मिनट पहले, मैं वो भी डाल दूँगी। इससे भटूरा बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत ज़्यादा फूलता भी है। तो अब हम इसको इसमें मिक्स करेंगे इन सारी चीज़ों को। थोड़ा सा बेकिंग सोडा मैंने और डाल दिया है। अब इसमें हल्का पानी डालकर इसे अच्छे से गूंद लेंगे, क्योंकि भटूरे जब अच्छा गूंदा हुआ होगा उसका आटा भटूरे का, तभी भटूरा अच्छा बनेगा और वो फूलेगा। तो यहाँ मेरा जो भटूरा का आटा है उसका अब मैं कर रही हूँ मसाज। जी हाँ, उसको इस तरह से करने पर वो ज़रूर फूलेगा। तो इसे ऐसा ज़रूर कीजिए कि इसको बर्तन से नीचे प्लेटफॉर्म पर रखकर इसको अच्छी तरह से मसाज कीजिए और फिर चार पाँच घंटे के लिए या दो घंटे के लिए ऑयल लगाकर रख दीजिए। ये दो घंटे के बाद मैंने इसे फिर से निकाला है और फिर से इसकी मसाज शुरू कर दी है ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और देखिए कितना सॉफ्ट आटा रेडी हो गया है। अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है भटूरा बनने के लिए। तो अब हम इसको बेलेंगे, छोटा एकदम छोटा सा लोई लेंगे और इसको अच्छे से पतला गोल, मेरा ज़्यादा गोल नहीं होता तो कोई बात नहीं, तो इसे मैं अच्छे से बेल लूँगी। देखिए भटूरा मेरा गोल है, पतला है। अब मैं इसे तलूँगी। तो पैन में मैंने गरम तेल होने के लिए चढ़ा दिया है। अब मैं डालूँगी इसमें भटूरे। तो तेल बहुत गरम होना चाहिए। तो यहाँ देखिए मेरे भटूरे फूल रहे हैं। मेरे मुंह में तो अभी से पानी आ रहा है, लेकिन मैं खाऊंगी बिल्कुल नहीं। पहले सारे भटूरे को मैं तल लूँगी अच्छे से। तलने के बाद पहले आप लोग को खिलाऊंगी, उसके बाद मैं खुद खाऊंगी। पूरे तल चुके हैं। अब यहाँ देखिए कितना टेस्टी, इतना टेस्टी बना था छोले की मैं क्या बताऊँ। आप लोग भी प्लीज़ प्लीज़ बना।
तो आप लोग को कैसा लगा मेरे हाथ का छोला भटूरा? आप लोग भी इसी तरह से बनाते होंगे या कुछ अलग बनाते होंगे, पर मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही टेस्टी बना था। तो आप लोग भी प्लीज़ इसे एक बार ट्राई कीजिए, मुझे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।